अब स्टार्ट करते हैं हिंदी और जिसके ऊपर लगती है बिंदी। तो first put the date here twenty ninth October two thousand twenty. और आप दो अक्षर के बिना मात्रा के शब्द सीख चुके हैं। कौन कौन से सीख चुके हैं बताइए? आबा अब, साबा सब, ताबा तब, जाबा जब और जागा जग, नागा नग, हाला हल, चाला चल, जाला जल, इस टाइप के शब्द सीख चुके हो बिना मात्रा के। और इनके से जुड़े वाक्य भी मैं आपको बता चुकी हूँ। बीच बीच में और भी प्रैक्टिस करवाऊंगी। और आज मैं आपको सुना सिखा रही हूँ तीन अक्षर जोड़कर शब्द बनाइए या तीन वर्ण जोड़कर आपको क्या करना है, शब्द बनाना है। जैसे दो अक्षर जोड़ के बनाए थे और आज आप तीन अक्षर जोड़ेंगे। तो फर्स्ट देखिए कौन कौन से ये पहचानिए कौन सा है। हा, हा में क्या प्लस करेंगे आप? वाह। वाह में क्या करेंगे? ना। तो कैसे बन जाएगा? हा वा ना। अब जैसे जैसे ये लिखे हुए ऐसे ही आपको यहाँ पे लिख देना है। क्या लिखना है? सबसे पहले क्या था? हा, फिर उसके बाद वाह, फिर ना। तो क्या बन गया? अब इसको मिला के पढ़िए। हा वा ना हवन। क्या क्या जोड़ा आपने? हा वा ना। अब तीनों को मिला के हा वा ना हवन। अब नेक्स्ट देखिए पा में क्या जोड़ा आपने? वा, वा में ना। अब पहले क्या लिखना है आपको? पा लिख दीजिए। फिर क्या लिखा है, क्या जोड़ेंगे आप? वा, फिर ना। तो क्या बन गया? पा वा ना पवन। साउंड कैसे आएगी, कैसे पढ़ेंगे इसको? पा वा ना पवन। अब नेक्स्ट देखिए शाह, शाह में क्या जोड़ा आपने? हा, और हा में क्या जोड़ दिया? दा। तो क्या बन गया? सबसे पहले आएगा शाह हा दा शहद। अब कैसे पढ़ोगे इसे? शाह दा शहद। अब नेक्स्ट देखिए सा, सा में क्या जोड़ा? रा, रा में क्या जोड़ा आपने? ला। तो क्या बन गया? पहले लिखेंगे इसमें सबसे पहले जो भी वर्ण आया सा रा ला सरल। तो क्या से पढ़ोगे? सा रा ला सरल। अब नेक्स्ट है फा, फा में क्या जोड़ा? सा, सा में क्या जोड़ा? ला। तो क्या बन गया? सबसे पहले क्या लिखा आपने? फा, फा में क्या जोड़ा? सा लिख देंगे, फिर ला। तो क्या बन गया? फा सा ला फसल। अब नेक्स्ट देखिए माँ, माँ में क्या जोड़ा आपने? टा, टा में क्या जोड़ा? रा। तो सबसे पहले क्या जोड़ना है आपको? माँ, और माँ में क्या जोड़ेंगे? टा, तो टा लिख देंगे। टा में क्या जोड़ेंगे? रा। तो क्या बन जाएगा? माँ टा रा मटर। अब नेक्स्ट देखिए बा, तो आपको बा लिख देना है यहाँ पे। अब बा में क्या जोड़ेंगे? ता, ता में क्या जोड़ेंगे? खा। तो क्या बन जाएगा? बा ता खा बतख। तो वैसे ही आपको लिख देना है जैसे जैसे आपने जोड़ा है। तो कौन कौन से शब्द आपने बनाए आज तीन अक्षर के? देखिए हा वाना हवन, ऐसे ही पढ़ना फिंगर टच करके। पा वाना पवन, शाहादा शहद, साराला सरल, फासाला फ़सल, माटारा मटर, बाता का बतख। अच्छा, ये पूरे करना और बीच बीच में दो दो अक्षर के भी मैं आपको देती रहूँगी। रिवीजन बराबर होता रहेगा पीछे का भी, ठीक है? और वो आप लोग करके मुझको भेजिएगा आप होमवर्क में, और ये कंप्लीट करके भेजना।